नमस्ते, तो आज हम एक और रीडिंग करने वाले हैं। देखते हैं कल रात आपके पर्सन किस सोच विचार में थे, क्या चल रहा था उनके दिल दिमाग में कल रात, क्या सोच रहे थे आपके पर्सन। कल रात आपके पर्सन की एनर्जी क्या थी देखते हैं। लाइक कर देना है, यूनिवर्स को ग्रैटिट्यूड सेंड करना है। स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग। कल रात आपके पर्सन किस एनर्जी में थे, क्या सोच रहे थे। कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसी राशि हो सकती है। नंबर 7 से रीडिंग की शुरुआत हुई है। 7 नंबर लकी हो सकता है आपके लिए, आपके पर्सन के लिए। बर्थडे हो सकती है। आपके पर्सन अपने इंट्यूशन का इस्तेमाल करने की कोशिश बहुत कर रहे थे। आपके पर्सन का जो इंट्यूशन है इस इंसान को गाइड कर रहा था, ठीक है। कुछ लोग यहाँ पे ऐसे कि 3D level से ऊपर आपके पर्सन फील कर रहे थे आपको, ठीक है। इमेजिन करना, विजुअलाइज करना, आपके बारे में सोचना। एक ऐसी एनर्जी है कि कुछ लोग यहाँ पे ऐसे कि हो सकता है आप दोनों की बात हुई है कल रात, पर्सन ने कोई कॉल, कोई मैसेज किया था आपको, या किसी किसी के साथ रेजोनेट होगा कि बहुत ज़्यादा आपको ऑनलाइन देखा है आपके पर्सन ने। आप ऑनलाइन हो नहीं हो, बहुत ज़्यादा सोचा है इसके बारे में, आपको ऑनलाइन देखने की कोशिश की। आपको एक ऐसी एनर्जी है यहाँ पर कि आपने जब पहले ऑनलाइन आप दोनों बातें करते थे, वो सारी बातें इस इंसान के दिमाग में चल रही थी। हो सकता है कि आखिरी बार जब आप दोनों की बात हुई तो ऑनलाइन हुई, या हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा ऑनलाइन बातें करते थे, ये बात इस इंसान को बहुत याद आ रही थी, ठीक है। गाइज, मुझे ऐसा लगता है कि आपके पर्सन बहुत एक अट्रैक्शन भी फील कर रहे थे, फायरी। आपके पर्सन एक होता है ना, पैशनेट सा भी फील कर रहे थे आपको लेकर, आपकी तरफ आना चाहते हैं। आपके पर्सन बहुत जल्द आपको कोई गुड न्यूज़ देना चाहते हैं। अब वो कुछ भी हो सकता है, चाहे आप दोनों की शादी को लेकर हो, चाहे कमिटमेंट को लेकर हो, चाहे जॉब को लेकर हो, चाहे कुछ भी हो, हर किसी के लिए अलग बात है। कोई ना कोई गुड न्यूज़ वो आपको देना चाहते हैं। पर्सन एक पल में बहुत कंफ्यूजन में चले जा रहे थे और दूसरे ही पल में जब इस इंसान को आप याद आते हो, आपके साथ बिताए लम्हे जब याद आते हैं, आपके पर्सन के चेहरे पर एक स्माइल आ जाती है। और ये मतलब ये जो स्माइल है गजब है।
ये आपके प्यार की ताकत है कि जो इंसान टेंशन में है, जो इंसान परेशान है, जब वो आपके बारे में सोचता है, जब वो आपको याद करता है, जब वो आपको फील करता है, तो उसके चेहरे पर एक स्माइल आ जाती है अचानक। मतलब बहुत सैड है, ठीक है, और जैसे आप याद आ रहे हो इस इंसान के चेहरे पर स्माइल आ रही है। तो ये जादू से कम है क्या किसी कि कोई इंसान टेंशन में है जिसे आप प्यार करते हो और जैसे ही वो आपको याद करता है उसके चेहरे पर एक स्माइल आ जाती है, किसी जादू से कम नहीं है। तो आपके पर्सन मानते हैं इस बात को कि अगर आप उनकी ज़िंदगी में रहोगे तो वो हमेशा हैप्पी रहेंगे, हमेशा खुश रहेंगे आपके साथ। और कुछ बातें ऐसी है जो मे बी किसी किसी के लिए कुछ कुछ कॉमेडी हुई है आप दोनों के बीच में, हो सकता है आपके पर्सन बड़े बड़े ऐसे मिजाज हैं इनके, बड़े कॉमेडी करते हैं, या हो सकता है आपका स्वभाव ऐसा है कि आप बातों बातों में कॉमेडी कर देते हो, हंसा देते हो इस इंसान को। अगर ऐसा कुछ है तो वो बातें आपके पर्सन याद कर रहे थे। एक चेहरे पर स्माइल थी आपके पर्सन की, ठीक है। हमेशा इस इंसान का चेहरा सैड जो रहता है, जो टेंशन में रहते हैं आपके पर्सन, लेकिन कल रात आपके बारे में सोचकर ये इंसान मुस्कान से जैसे आ गई थी इनके चेहरे पर। और एक ऐसी एनर्जी है कि बहुत जल्द वो कोई गुड न्यूज़ भी देना चाहते हैं आपको। अब वो हो सकता है किसी किसी के लिए परिवार नहीं मान रहा था तो परिवार मान गया, किसी किसी के लिए हो सकता है कि वो वक्त नहीं दे पा रहे थे आपको, लेकिन अब हो सकता है आगे जाकर वो आपको वक्त दे पाएंगे, चाहे जो भी सिचुएशन है। या किसी किसी के लिए ऐसा भी हो सकता है कि वो बहुत जल्द आपको मिलने वाले हैं। यहाँ पर है 9 ऑफ पेंटिकल्स। कुछ लोग यहाँ पे ऐसे कि आपके पर्सन को ऐसा क्यों लगता है कि आप खुद के बारे में ज़्यादा सोच रहे हो। किसी किसी के साथ ये रेजोनेट करेगा, वाइस वर्सा भी हो सकता है। या तो आपके पर्सन बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं अपने करियर के ऊपर, इसलिए वो इंसान आपको वक्त नहीं दे पा रहे थे, या किसी किसी के साथ रेजोनेट करेगा कि ये आपकी एनर्जी है, आपके पर्सन को ऐसा लगता है कि आप अपने करियर में बहुत फोकस हो, आप अपने काम के ऊपर ज़्यादा ध्यान देते हो, खुद के ऊपर ज़्यादा ध्यान देते हो, आप इनको इग्नोर करते हो। अगर कुछ ऐसी एनर्जी है कि आपने इस इंसान को इग्नोर किया या आप टाइम नहीं दे पाए, चाहे जो भी है, इस इंसान को ऐसा फील होता है कि आप खुद के बारे में ज़्यादा सोच रहे हो और आप इनकी केयर नहीं कर रहे हो। और कुछ लोगों के लिए वाइस वर्सा हो सकता है कि आपके पर्सन को ये फील हो रहा है कि उस इंसान ने आपको टाइम ही नहीं दिया, उस इंसान ने हमेशा अपने करियर के ऊपर फोकस किया, अपने पैसों पर काम किया और वो इंसान आपको टाइम नहीं दे पाया। अगर इस इंसान ने ऐसा किया है, अगर वो आपको टाइम नहीं दे पा रहा था, तो इस इंसान को एहसास होने लगा है कि सिर्फ पैसा ही ज़रूरी नहीं है लाइफ में, आपका होना भी बहुत ज़रूरी है, आप भी उस इंसान के लिए बहुत ज़रूरी हो। ये बातें आपके पर्सन को समझ में आ रही थी। टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न राशि हो सकती है आपके पर्सन की या आपकी राशि हो सकती है, ठीक है।
आपके पर्सन, देखो एक बात तो यहाँ पर यह है कि इस इंसान ने हमेशा अपने आप को स्टक रखा है। कल रात भी ऐसी एनर्जी में है आपके पर्सन की, ये इंसान कंफ्यूजन में था, ये इंसान एक स्टक एनर्जी में था। हो सकता है कि इतना मन कर रहा था उनको कि वो आपसे बात करे, ऑनलाइन बात करना चाहते थे, लेकिन हो सकता है कि जैसे तैसे उस इंसान ने अपने आप के ऊपर कंट्रोल कर लिया। मतलब ऐसी एनर्जी है यहाँ पर कि वो दिल से बात करना चाहते थे, लेकिन हो सकता है कि वो नहीं कर पाए, या कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि इस इंसान ने आपको कॉल मैसेज कर लिया है, या कुछ लोग यहाँ पे ऐसे भी हैं कि आपके पर्सन का मन बहुत कर रहा था लेकिन वो आपको कॉल मैसेज नहीं कर पाए। आपके पर्सन वो जो टेंशन है, वो जो कन्फ्यूजन है या जो ऑब्स्टिकल्स है, सब सोच रहे थे और आपके पर्सन उस नेगेटिव एनर्जी से अपने आप को बाहर निकालना चाहते थे, रिलीज करना चाहते थे खुद को नेगेटिव एनर्जी से। आपके पर्सन ने बहुत सोचा है कल रात, ओवर थिंकिंग बहुत रही है, लेकिन एक अच्छी बात यहाँ पर है कि आपके पर्सन ने अपने आप को उस एनर्जी से रिलीज करने की कोशिश की है। बॉटम में यहाँ पर फाइव ऑफ पेंटाकल्स की एनर्जी है गाइस। एक हेल्पलेस एंड होपलेस एनर्जी भी यहाँ पर दिखाई दे रही है। आपके पर्सन अकेलापन बहुत फील कर रहे थे, सैडनेस बहुत थी, अलोननेस भी दिखाई दे रही है। एक ऐसी एनर्जी है कि इंसान बहुत ज़्यादा दुखी था और अचानक हो सकता है उन्होंने आपकी कोई प्रोफाइल देखी, आपकी कोई फ़ोटो देखी और एक चेहरे पर ना एक मीठी सी मुस्कान आ गई। ये बड़ी खूबसूरत बात यहाँ पर है। आपके पर्सन एक ऐसे एनर्जी में है कि इस इंसान को लगता है कि आप उनको सपोर्ट नहीं करते हो या घर वाले सपोर्ट नहीं करते हैं। इस इंसान को ऐसा लगता है कि वो तो मतलब हर किसी के लिए सब कुछ कर रहे हैं। इस इंसान का ऐसा रहा है कि इस इंसान को लगता है कि वो आपके लिए बहुत कुछ करता है, उसने आपके लिए हर चीज़ कर दी है, लेकिन आपने उतना नहीं किया है। कंपेयर बहुत करते हैं आपके पर्सन, और हो सकता है इंसान खुद की बातें याद रखता है, मतलब इसने आपके लिए कुछ किया तो वो इंसान हमेशा उस बात को याद रखेगा कि उसने आपकी हेल्प की है, उसने आपकी भावनाओं को समझा, आपकी कदर की। अगर इस इंसान ने आपकी कभी हेल्प की तो इंसान हमेशा उस हेल्प को याद रखता है, ठीक है। अब ये उनकी सोच है, ज़रूरी नहीं कि ये सच है, लेकिन आपके पर्सन को ऐसा लगता है कि हमेशा ही उस इंसान को अकेलापन, ठीक है, हमेशा ही एक हेल्पलेस एनर्जी में आपके पर्सन आ जाते हैं। आपके पर्सन को ऐसा फील होता है कि आप उनका साथ नहीं देते हो, या आपके पर्सन को ऐसा फील होता है कि आप सिर्फ खुद के बारे में सोच रहे हो, उनके बारे में नहीं सोच रहे हो, या किसी किसी के लिए ये वाइस वर्सा भी हो सकता है कि आपके पर्सन इस एनर्जी में है कि वो इंसान समझ पा रहा है कि उसने जो किया, उसने सिर्फ अपने बारे में सोचा, ठीक है, उसने सिर्फ खुद के बारे में, खुद के करियर में बारे में अगर सोचा, तो इस इंसान को एक बात समझ में आ रही है कि उसको आपका साथ देना ज़रूरी था लेकिन उसने दिया नहीं, ठीक है। और क्लैरिफाई कर लेते हैं सारे कार्ड्स, यूनिवर्स गाइड कीजिएगा। सेवन ऑफ कप्स क्यों है यहाँ पर?
एट ऑफ सोर्ड्स, दोबारा यही एनर्जी यहाँ पर रिपीट हुई है। गाइस, मुझे ऐसा लगता है कि ये इंसान आपसे प्यार बहुत करता है, लेकिन इसको लगता है कि ऑब्स्टिकल्स बहुत ज़्यादा है। टू ऑफ कप्स की एनर्जी है और एट ऑफ सोर्ड्स। आपके पर्सन बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग तो कर रहे थे, ठीक है, और ये इंसान आपसे प्यार भी बहुत करता है और ये इंसान चाहते हैं कि वो ऑब्स्टिकल्स ख़त्म हो जाए, वो परेशानियां ख़त्म हो जाए, जो भी आप दोनों के बीच में कोई थर्ड पार्टी बन के रखा है, चाहे उनके खुद के थॉट्स ही क्यों ना हो, चाहे कोई प्रॉब्लम ही क्यों ना हो, वो चाहते हैं कि वो सारे प्रॉब्लम दूर हो जाए। लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिनाई, आपके पर्सन को बर्डन होता है, वो आपसे ऑनलाइन बात करना चाहते हैं, लेकिन इस इंसान को किसी बात का जैसे दिल पर बोझ है, कोई बात ऐसी घटित हुई है जिसके बाद आपके पर्सन को लगता है कि आप डांटोगे, आप गुस्सा करोगे, आप नाराज़ हो जाओगे। जैसे वो आपसे ऑनलाइन बात करने के बारे में सोचते हैं, बर्डन सा फील होता है। अब कोई तो ऐसी बात हुई है आप दोनों के बीच में कि आपके पर्सन हिचकिचाते हैं आपसे बात करने से, कोई तो ऐसी बात रही है कि आपके पर्सन का मन बहुत करता है कि वो आपसे बात करे लेकिन कर नहीं पाते हैं। कोई ऐसी एनर्जी है कि आपके पर्सन को ऐसा भी फील होता है कि उनके ऊपर इतनी ज़्यादा जिम्मेदारियां हैं कि वो क्या करे, फिर वो आपको टाइम नहीं दे पाते हैं, और वो आपको टाइम नहीं दे पाते हैं तो आप नाराज़ हो जाते हो। हो सकता है वर्कलोड बहुत ज़्यादा है, इनकी खुद की ज़िंदगी में कुछ ऐसे उलझने हैं जिसमें इंसान उलझ चुका है, आपको टाइम नहीं दे पा रहा है। जो एनर्जी यहाँ पर है 10 ऑफ वॉन्ड्स, एरीज, लियो, सैजिटेरियस राशि है। नंबर 10 कंप्लीशन लेकर आना चाहते हैं आपके पर्सन। और क्या है यहाँ पर है 7 ऑफ पेंटाकल्स की एनर्जी। मुझे ऐसा लगता है कि जो लोग आज यहाँ पर रीडिंग देख रहे हो, हो सकता है कि आप दोनों या तो एक जगह पर काम करते थे, कुछ लोग यहाँ पे ऐसे हो सकते हैं कि आपने इस रिश्ते में बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट किया है, या आपके पर्सन को हमेशा ऐसा लगता है कि उस इंसान ने इस रिश्ते में बहुत कुछ इन्वेस्ट किया है लेकिन उसका रिवॉर्ड उसको नहीं मिला। आप दोनों में कोई एक इंसान ऐसा है जिसने बहुत ज़्यादा इस रिश्ते में अपना टाइम, ठीक है, मतलब जो एफर्ट कर सकते थे आप आपने किए, या इस इंसान की एनर्जी हो सकती है, इस इंसान को ऐसा फील होता है कि उसने सब कुछ किया लेकिन आपने बदले में उतना प्यार उनको नहीं दिया। ये वाइस वर्सा हो सकता है और ज़रूरी नहीं कि ये सच है। अब इस इंसान की सोच है, इस इंसान को ऐसा फील होता है कि उसने तो बहुत कुछ दिया लेकिन बदले में आपने वो प्यार नहीं दिया। अब ये आपकी भी एनर्जी हो सकती है कि आपने इस रिश्ते में बहुत कुछ किया है लेकिन इस इंसान ने बदले में उतना प्यार आपको नहीं दिया। हो सकता है इंसान अपने काम में बिजी रहा, हो सकता है इस इंसान ने आपको अवॉइड किया, चाहे जो भी एनर्जी है, लेकिन आपके पर्सन इस रिश्ते में इन्वेस्ट करना चाहते हैं। लेकिन बड़े फायदे की बात भी देखते हैं आपके पर्सन, क्या आप दोनों की शादी हो पाएगी अगर वो इस रिश्ते में इन्वेस्ट करते हैं अपना टाइम, तो क्या आप दोनों की शादी होगी, नहीं होगी? बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग कर रहे थे आपके पर्सन। टोरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न राशि है यहाँ पर।
लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिनी स्ट्रॉन्ग है, एरीज, लियो, सैजिटेरियस भी है गाइस, और कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसी भी राशि है। तो यहाँ पर जो एनर्जी है, आपके पर्सन बहुत ज़्यादा बेचैन भी थे। देखो 9 ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है, बेचैन थे, एक एंजाइटी भी इस इंसान को हो रही थी कि पता नहीं अब इस रिश्ते में आगे क्या होगा, पता नहीं इस रिश्ते में जस्टिस होगा नहीं होगा, शादी होगी नहीं होगी दोनों की। 8 नंबर यहाँ पर देखो, यहाँ पर भी 8 नंबर है, यहाँ पर भी 8 नंबर है, यहाँ पर भी 8 नंबर, 888 हो गया है यहाँ पर। आपके पर्सन हो सकता है कि बहुत ज़्यादा एक ऐसी एनर्जी में है कि कल रात वो आपसे बात करने के लिए बहुत ज़्यादा तड़पे है गाइज। इस इंसान का मन कर रहा था कि वो आपसे बात करे। 8 ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी यहाँ पर आई है। किसी किसी के लिए तो आपके पर्सन का डेफिनेटली आपको मैसेज आया है, या इस इंसान ने मैसेज करने की कोशिश बहुत की है। यहाँ पर जो एनर्जी है, कुछ लोग यहाँ पे ऐसे कि आपके पर्सन आपसे बात करना चाहते थे कल रात, लेकिन इस इंसान को ऐसा भी फील हो रहा था कि आप बड़े खुद के बारे में सोचते हो, आप बड़े सेल्फिश हो। ये जो थॉट्स इस इंसान के हैं, ये जो गलतफहमी इस इंसान के, ये बात इस इंसान को रोक रही थी। किसी किसी के साथ रेजोनेट होगा कि आपके पर्सन आपसे बात तो करना चाहते थे, लेकिन इनको ऐसा लगता है कि आजकल आप उनकी तरफ ध्यान नहीं दे रहे हो। इस इंसान को जो अटेंशन नहीं मिल रहा आपकी तरफ से, इस वजह से आपके पर्सन बड़े बेचैन है, बड़े परेशान है। 8 ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी बता रही है कि आपके पर्सन कितने तड़पे हैं आपसे बात करने के लिए। इस इंसान ने जाने अनजाने में आपको मैनिफेस्ट बहुत करने की कोशिश की है। जब मन कर रहा था कि वो आपसे बात करे तो इस इंसान के दिमाग में ख्याल आ रहे थे कि आप बड़े सेल्फिश हो गए हो आजकल। मे बी ये वजह है कि इंसान आपसे बात नहीं की, या किसी किसी के लिए हो सकता है कि बात अगर हुई है तो हो सकता है कि आप नाराज हो गए हो। हो सकता है कोई ऐसा मैसेज कर दिया इस इंसान ने जिसके बाद आपको दुख हुआ है। हो सकता है किसी किसी के साथ रेजोनेट करेगा, ठीक है। नंबर 888 यहाँ पर आ चुका है। आपके पर्सन चाहते कि आप उनकी हेल्प करें, या किसी किसी के लिए वाइस वर्सा हो सकता है कि आपकी हेल्प करना चाहते हैं आपके पर्सन। अगर आप किसी प्रॉब्लम में हैं तो आपके पर्सन कल रात सोच रहे थे कि वो आपकी हेल्प करेंगे, ठीक है, आपको उस प्रॉब्लम से बाहर निकालेंगे। अगर आपके पर्सन किसी प्रॉब्लम में है तो वो इंसान सोच रहा है कि आप उनकी मदद करें, आपने उनको सपोर्ट करना चाहिए। अब वो हर किसी के लिए अलग अलग बात हो सकती है, ठीक है, चाहे इमोशनल सपोर्ट ही क्यों ना हो, लेकिन आपके पर्सन चाहते हैं कि उनको आपका सपोर्ट मिलना चाहिए। एक ऑफर करना चाहते हैं आपके पर्सन, और आने वाले समय में आपके पर्सन आपको ऑफर करेंगे क्योंकि वो खुद आना चाहते हैं आपकी तरफ। चाहे जितनी भी प्रॉब्लम हो, चाहे जितने भी ऑब्स्टेकल्स हो, उसको पता है कि उसका हैप्पीनेस आपके साथ है। किसी किसी के लिए आपके पर्सन बड़े चाइल्डिश है, इतने ज़्यादा मैच्योर नहीं है, और इसकी वजह से बहुत प्रॉब्लम क्रिएट हुई है आप दोनों के बीच में, ठीक है। पेज ऑफ पेंटाकल्स की एनर्जी यहाँ पर है, टॉरस और कैप्रिकॉन है, ऑफर करना चाहते हैं, चाइल्डिश हो सकते हैं आपके पर्सन, इस वजह से प्रॉब्लम क्रिएट हो रहे थे, ऐसा भी हो सकता है किसी किसी के लिए।
लेकिन ये इंसान आपकी ज़िंदगी में आना चाहता है। कुछ लोग यहाँ पे ऐसे कि बहुत ज़्यादा अटैचमेंट है आपके पर्सन को आपसे, और हो सकता है कि इस वजह से आपके पर्सन बहुत ब्लेम करते हैं आपको। मतलब इस इंसान को ऐसा लगता है कि उसने आपको इतना प्यार दिया है, ठीक है, उसको इतनी अटैचमेंट है आपसे, तो आपने हर वक्त उसके हिसाब से ही चलना चाहिए। मतलब एक अधिकार, ठीक है, इस इंसान को लगता है उसका अधिकार चलेगा आपके ऊपर। वो इंसान चाहता है कि आप बस उसकी ही सुने क्योंकि वो आपसे प्यार करता है, आप बस उसकी ही सुने क्योंकि वो अटैच है आपके साथ। तो ये इंसान नहीं जानता कि आपकी खुद की ज़िंदगी है, आपको भी फ्रीडम चाहिए। हो सकता है कुछ लोग यहाँ पर ऐसे हैं, या तो ये वाइस वर्सा भी हो सकता है कि आप अगर इस इंसान के साथ बहुत ज़्यादा अटैच हो तो आप चाहते हो कि इंसान हर वक्त आपके हिसाब से ज़िंदगी जिए, आप चाहते हो कि इंसान बस आपकी ही सुने, ठीक है। तो इसकी भी खुद की लाइफ है, हर बात हर किसी के साथ रेजोनेट नहीं कर सकती, लेकिन कोई तो यहाँ पर ऐसा है कि आप बहुत अटैच हो और आप चाहते हो कि इंसान हर बात आपकी सुने क्योंकि आप उनसे प्यार करते हो, क्योंकि आप उनकी बहुत केयर करते हो। तो अगर आप इसके साथ बहुत अटैच हो, आप इनकी बहुत केयर करते हो, ठीक है, तो इसका मतलब ये तो नहीं कि इंसान हर वक्त आपकी बात सुने, ठीक है, और खुद के बारे में ना सोचे। और सेम बात ये आपके ऊपर भी लागू होती है कि अगर ये इंसान आपके साथ अटैच है, ये इंसान आपकी बहुत केयर करता है, तो ज़रूरी नहीं कि हर बात आप उनकी सुने, ठीक है, आपकी भी खुद की लाइफ है। तो हो सकता है यहाँ पर कुछ लोग ऐसे कि अटैचमेंट में इतने फंस गए हो आप दोनों कि चाहते हो कि सामने वाले ने बस आपकी ही बात सुननी चाहिए। ये आपके पर्सन का हाल हो सकता है या आपका हाल हो सकता है। किसी एक ने दूसरे पर कुछ थोपा है, ठीक है, कुछ खुद के डिसीजन थोपने की कोशिश की है। तो किसी किसी के साथ रेजोनेट होगा कि यह आपके पर्सन की ऐसी एनर्जी है कि इंसान कल रात सोच रही थी कि उसने आपको इतना प्यार दिया है, लेकिन आप तो उनकी कुछ बात सुनते ही नहीं हो। तो ये हाल रहा है कल रात आपके पर्सन का। अब हम देखते हैं कि आपके लिए क्या गाइडेंस है, इस वक्त आपको क्या सुनना ज़रूरी है, क्या सुनना ज़रूरी है आपको इस वक्त। यहाँ पर जो एनर्जी आई है गाइस 888, किसी किसी के साथ रेजोनेट होगा कि कोई कार्मिक साइकिल चल रही है या किसी कार्मिक के साथ आप डील कर रहे हो, ऐसा हो सकता है गाइस किसी किसी के लिए, ठीक है। या जो आपने दिया है वही लौट कर आने वाला है बहुत जल्द, ओके, जो दोगे वही पाओगे, ऐसे वाले एनर्जी यहाँ पर है। क्या कहना चाहते हैं इस वक्त यूनिवर्स, आपको क्या बताना चाहते हैं?
सबसे पहला कार्ड, आपके पर्सन का जो हाल है आपका भी कुछ अलग नहीं है। आप भी बड़े ओवर थिंकिंग कर रहे हो, आपके भी दिमाग में दो दो थॉट्स है, आप डिसीजन नहीं ले पा रहे हो, किसी बात पर कायम नहीं हो आप, हर वक्त आपके थॉट्स चेंज होते जा रहे हैं, आप कंफ्यूजन में हो, इधर जाए कि उधर जाए, ऐसा हाल हुआ है आपका, ठीक है। कोई डिसीजन आप भी नहीं ले पा रहे हो। नंबर 2 खास हो सकता है। कुछ लोग यहाँ पे ऐसे है कि कुछ नया करने से आप डर रहे हो। हो सकता है कि जिंदगी आपको कुछ मौके देना चाहती है, वैसे अपॉर्चुनिटी आपके पास आई भी है, लेकिन आप हो कि अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलने के लिए तैयार नहीं हो। जब तक आप अपने कंफर्ट जोन से बाहर नहीं निकलोगे आप सक्सेसफुल नहीं होंगे। अगर आज आप सक्सेसफुल नहीं हो, अगर आपके ज़िंदगी में कोई स्ट्रगल चल रहा है, कोई संघर्ष आप कर रहे हो, तो समझ लो इस बात को कि जब तक आप अपने कंफर्ट जोन से बाहर नहीं निकलोगे सफलता की तरफ आप नहीं जा सकते। तो कोई ऐसी बात है, आपने क्यों रोक के रखा है खुद को, आप क्यों अपने कंफर्ट जोन में रहना चाहते हो? गाइस, कभी कभी आप जिस कंफर्ट जोन में रहना चाहते हो, क्या पता उस कंफर्ट जोन से बाहर ही आपकी खूबसूरत ज़िंदगी है। ऐसे कोई अपॉर्चुनिटी आपकी तरफ आ रही है लेकिन आप उसका स्वीकार नहीं कर रहे हो और डर के मारे या कंफर्ट जोन में रहना चाहते हो इसकी वजह से आप अवॉइड कर रहे हो। ये गलती मत करो, ये गलती करोगे पीछे रह जाओगे, ठीक है। तो नहीं डरना है आपको। आने वाले समय में कहीं ट्रैवल कर सकते हो आप, कहीं ऐसी जगह पर जा सकते हो जहां पर आप पहले कभी नहीं गए हो, ठीक है। एक सैडनेस, एक अकेलापन, इसमें से बाहर निकलने के लिए आपको कहा जा रहा है। ईश्वर, यूनिवर्स आपको कहते हैं कि इस एनर्जी से बाहर निकलो। मैं भी खुद को स्टक कर लिया है आपने। कुछ लोग आप ऐसे हो सकते हैं कि आप ज़्यादा ओवर थिंकिंग करते हो और एक कोई एंजाइटी हो सकती है, या कुछ ऐसी बात हुई है जो आपके मन के खिलाफ हुई है और आप आज तक उस बात से बाहर नहीं निकले हो। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे कि आप अपने पास्ट में इतने ज़्यादा अटक गए हो, जो पास्ट जा चुका है, आपका पास्ट कभी लौट कर आएगा नहीं आएगा, लेकिन आप उस पास्ट के बारे में सोच सोच कर अपना फ्यूचर खराब कर रहे हो, जो बहुत ज़्यादा खुद के ऊपर ही अन्याय हो रहा है ये, ठीक है। आपको पता भी है आप क्या कर रहे हो, आप अपनी ही लाइफ खराब कर रहे हो। अगर आप उस पास्ट के नजर से let go करोगे तो आज आप कुछ कर पाओगे। अगर आज आप कुछ कर पाओगे इसका मतलब है कि आपका फ्यूचर सेफ है, आपका फ्यूचर अच्छा है, ब्राइट है। तो ये गलती मत करो, आप उस पास्ट के एनर्जी में अटक कर मत रहो, निकल जाओ उससे बाहर, कोई फायदा नहीं। कितना भी पास्ट के बारे में सोचो, कभी भी पास्ट लौट कर नहीं आएगा। आप बेवजह अपना टाइम खराब कर रहे हो पास्ट के एनर्जी में खुद को स्टक करके। कोई ऐसी बात है जो बात आपके दिल पर लगी है, क्यों याद करना है आपको उन यादों को जो कड़वी है, जो अच्छी नहीं है, जो आपको सिर्फ दर्द और तकलीफ दे सकती है। ऐसी यादों को याद करके क्या फ़ायदा जो आपको खुशी ना दे। ऐसी यादों को याद करके क्या फ़ायदा जो आपको हर वक्त तकलीफ दे। तो उस पास्ट के नज़र से निकल जाओ, आपका फ्यूचर बहुत ब्राइट है और ये आपके हाथों में है।
ठीक है। I hope आपको रीडिंग पसंद आई है। Like, share and subscribe. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।